इसी कारण से जद्दबी आजकाल दुम्या में सभी का पास धन बहुत है पर अंतो कोई शुखी नहीं है इप्पुडो प्रतिवार्दिकिर दनान्ने आर्टिंजड मात्रमु प्रतिवार्दिकिर दालम उँदी गाने आ धनम वल्लनु वारिके सुखमु सांती अन्नरे कलक्पोनावन दि किसी का कारण में जद्दबी धन है अमाना पास धन है दुछरा आदमे खुछको चीन लेता है उसका चीज का उसका पास जो चीज मिलता है उसको दाम बढ़ा देते हैं और आज एक दाम है कल एक दाम है सभी परेशान है इसलिए इंदियत पर नहीं करके जो भगवान की किरपाशे कोई उपार्जन करे अपना जीवान अची तरह से रखें ये बात नहीं है जो कम खाए जादा खाएं नहीं शास में बताते हैं जुकताहारो विहारस्थ जोगो भवति सिद्धित जो आपको जुरूरत है उसमकार जीविका निद्वाह कीजिए परन्तु आओर धन चाहिए आओर धन चाहिए और इंदियत परत्मन में उसको लगा दे उचीद नहीं मना इंतु धर्ममलो व्यत्सी आत्म ज्यानानी दैवतचिंतनने आप्मिष्ण przynajमारिके मन शांत्य चेपोर तांटिके पड़्य कीपे इसलिए सास्रमे करते हैं, जीवस्य तत्व जिज्यासा, जीवस्य कारतो होता है, हिंदु ने, मुशल्मान ने, खृिस्चन ने, सभी के लिए, तत्व जिज्यासा करनी चाहिए. जीवस्य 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 जीवस् कि अनेक जर्म का पस्ष्ञात इसको मिला है, बहु संभवारते, अने चुड़ाशिलाग जोनी भवन करते-करते ये मनुस्य जीवन मिलता है, इस दिये इस जीवन में, मनुस्य जीवन में तत्व जिख्ञासा तर्नी चाहिए। मना धर्मालोने अन्डी लिखंटे ब्रह्म जिख्ञासा आने उनननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननन सब मनुष्या आपना कर्म में निजिकता है, रुप्या पैसा रोजकार करने के दिये सभी बैस्ता है, परन्तु ये बात नहीं है, जो खुब रुप्या मिले और खुब पजा करें, इंदिया तत्मत करें, ये उचीत नहीं है. ये वरके एक दना करें लोनि अ पेक्च्या हुनतु थो वारेट कि ये उची ग्याँ चिंतनरो ने जना आत जनलोने इल्लम पुडूश्य hospitalized बैस्तो नहीं हुड़ा करें, हो लोग पोर खो रुप्य न्रवा इतवय के वर जुद्या से साजो कर्मा है. यह मनुष्य जीवन वही हो सकता है, क्योंकि और जो दुष्णा जीवन है, कुप्ता है, दिल्ली है, क्या और जो जानवार है, वो तत्रजिग्याशा नहीं कर सकते हैं. इपड़ो मनारत, जीवन मनम्, वुष्णुलो लिया अने जीवन होनाई, खुप्क येमी चेस्टुना दो देरुसोन, पसभी येमी चेस्टुना दो देरुसोन, अलागने अवन्ले उडान वादिके आत्मजिक्याशा तत्मजिक्याशा चेसिंदेके वेटिकी गुडा हट्य क मान वालू क्या हमें ये यक चल्र जन्मा पहत हुआ ने जर्स गुणिदेके, जीवन तक्वा ने जर्स गुणिदेके, जीवन के मैं ने देवन के हुटे की अधे उड़तिम वह एंटे राहस्याशा न जर्स गुoundिदेके आवकास निक लिवन्टूंदे, तत्व जिग्या सरे अऄनी कि अट्व जिग्या सरे रहस्याननुंदे वर्तोंदे। साजी तरव इनट वर्टे चंदन उन्ना वारी के ये हात्व जिख्या सगाने, तत्व जिख्या सगाने अंड़ की गुड़ा वारु तिर्श को लेश। वार के वलमु धानमु मेदनु दे अमोह मेदने वार यो कब्रयांतरे लपुडो लामपठम लो उन्टू उन्टाएं। अब रहे ही हाँ, जो तत्व जिख्या सा क्या चीज है, तत्व क्या वुश्तु है, इसको पास जाकरके उसको पूछा जाए, ये सा प्रश्ना होता है। इसलिए शास्त्र में, विदाधी शास्त्र में बताये हैं, तद विज्ञाना खंशा गुरु में वाभिकत छे, कि वो तत्वस्त्र को पूछने के रिये, गुरु का पास अवस्त्र पहुंचना चाहिए. तत्त्तितता हैं, तत्त्तममसी अवस्त्र पहुंचना तत्त्त पहुंचना बताये हैं, वाइड़ गुरु में वाभिकत छे, कि विदाधी शास्त्र पहुडशा आन। लक्षन भताया है, तद विज्ञाना अठंसा गुरु महिवा विगच्चे समित्पानी शुरूत्रियम ब्रह्मनिष्टाव। गुरु का ये लक्षन है, जो वो परब्रह्म को सब बात को सबस्ते हैं और उसको समझा सकते हैं। गुरु साथ गुरु रहस्याने गुड़ा चिल्ष्टो होगाए। गुरु येवराणे चप्पबरता रहांटे केवला आत्मत ज्याना अने चिल्ष्टो आप ब्रह्मभ जिग्या सो हुनट वणटे वारेके इजीव रहस्यानने ये लकुडु गुड़ा वारे विमस्तन आ रिज्ञासु इस्रेय उत्तमाव साथदे परेचनिष्नातं ब्रह्मनी कुसमास्रयम। एकाजसद्यायम दो चपबरतुना रेवनेंटे आत्मत ज्यानना ने ब्रह्मत ज्यानना ने प्रभोधिन चीडिके वारवा रहस्याने चिल्ष्गोने प्रति अनु अनु ने प्रभ उसका लक्षमेट में समझना और शासनमे जीशा बताया है जो जब भगवध धिता में बताया है एवां परंपरा प्रावत्तम इवां राजल सहभि uwagę जो भगवध तक्तव ग्या, भगवान खुद बताया है और पहले सूर्य लदेव को बताया था, सूर्य fenya देव अपना पुत्त्र को बताया और मनुको और मनु महराजी खाकू बताया इसी पुरु आ परंपरा सुत्र से गुरु आता है। पुत्र को बताया इसी पुत्र से गुरु आता है। घनत्या नाक्त्या कल्यान गुनार रप्र्ष्य बंदे गुरस्री चननार रिन्नुकू गुरु का लक्षन ही भुता है कि सब दुन्या में संसार दावानल। ये जो सम्सार है, ये दावानाल सरूप है, इसमें सब जल रहा है। सम्सार मन्ने दे ओगे दावानाल मों आख्रिक ज्वान लग्जेत भग्वग्वग्वन मंगतु उम्गट मंचिदे। इदी प्रती जीवग्वड की गुड़ानों इए ये मन्टलों प्रती ग्रोष्टुड की गुड़ा भादल कलिपिस्तु उन्टाई। अब दावानाल अन्य गुड़ानों धरिंप जेशिंदे के आ युक्त भगवच्चिंतना आत्म ज्ञानान ने प्रेभोधिंची इगुरु प्रेभोधिंची ने तुमटे अमुर्थ धारे ये युक्त गुरोष्टुड की इजीवड की धरिंप बढ़कुंदा रक्षिं अने को जाता नहीं वह आप से आप भी लग जाता है। युक्त भगवच्च मुट अन्वोष्टुन नटवन जिवारी के वोक्का भगवण्यामसंकेतनम दभ्प मरेंगों घटि देतों। अधिये मना तेलुगु भागवत बलो, वोक्त बज्या मुदे एक दुआ है, आम तेलुगु में पढ़कें इसका आपकाई देंगे तुगुविंद कधासुधारस महावर्श्वत्ति धारापरंपर, गुदेंद्रचंद्र इतरो पायानु रक्तिं, प्रविस्तर संभालिता आनेका, दुस्तर गंभी वे कतोर रकादमचकन धावान नम्मारुने, ये कतोर में इनके वन्टे अंकिने ज्वालान मन्दी पोस्तुँँँए, ये मन्टलो यालनिकें चेम्मुदो निल्रु पनिगरे वट, केवलमु मेग ध्वारागा होच्ची, मैने वुलो आजे प्रभोतिस्तना दे मने गुरोडो, आप गुरु भोली चन्दे धर्मंगा मुर्तधारा आने जपतुँँँआ, तो गुरु का विशाय थोड़ा, आम लोग संगीत करेंगे, आप लोग थोड़ा सुनिए, गुरुगार यक्त, प्राद्धने उटो, आप आप गुर्त ना दे पे जब गुरुदा रिनावर सुनिए पे जब गुरुदा. पारिन्न घनागनत्यम् अम्नायर्णावा अंगरिर्णोट्यम् नायकारुद्या अम्नायर्णाथ्यम् राप्तस्यकल्यन गुनार्णवष्य बंदेगुरस्य चर्णारदिन्यम् राप्तस्यकल्यन गुनार्णवष्यम् राप्तस्यकल्यन गुनार्णवष्यम् बंदेगुरस्य चर्णार्दिन्यम् राप्तस्यकल्यन गुनार्णवष्यम् संसार जाबान ललीद लोक, रनायकारिन धनागन अक्तम। संसार जाबान अचली अलोक, रनायकारिन नागना अक्तम। राद्ध सकल्लान खुनान बश्य। बंदे गुरा से करनारिन न। शाहर्यकायता अक्तम्हार्यकार्यां अंदे गुरा से करनारिन्न। महाप्रभोकी टननित्तरित वाधित्रमाध्यन मनसौरसेन । महाप्रभो की तननिच्य वीदा, माधित्रमाजन मनशुरसेना महाप्रभो की तननिच्य वीदा, माधित्रमाजन मनशुरसेना सुमान्चकंपास्युतरंग भाजो, अनिगुरसी चरनारंद्रम रोमाँचा कांबा उतराम्त 요ya Vágyo,ंडे व्योरान्षी नम्यारत पेदैना महाप्रभुकीत न नित्ध भीता Vādhita माद्यम्म्न सोरकेना महाप्रभुकीत नित्ध जारीकॉ horseर परित्यम्मॉद्यम्न सोम्न सोरकेना रमांच दंपाचु तरंग भाजो, पंदि गुरक्षी चरनार भिन्दं। रमांच दंपाचु तरंग भाजो, पंदि वरोसी चरनार भिन्दं। रिविक्रहा राधन निक्या नाल, सिंगारतन्मन दिरमार्यनाद। रिविक्रहा राधन निक्या नाल, सिंगारतन्मन दिरमार्यनाद। रिविक्रहा राधन निक्या नाल, सिंगारतन्मन दिरमार्यनाद। युक्तस्यभाग्तांचा निजन्यतों पी बन्ले जुनाची चरनारे बिन्नम् युक्तस्यभाग्तांचा निजन्यतों पी अचेको जोर्षी चराने उन्नम् अम् नम् भगवत्व वासुदे बाया बाचुदे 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 बा अग कलम लो वो फैरिस्लोग, सभई पुंशांपरो धर्म, यतो भक्ति या भुख्वजे, कि भगवान भुख्वजे, उनका चरण में प्रपत्ति और भक्ति योग, भक्ति योग का ठोठा है, श्रवनां कीतनं विष्णु, भगवान विष्णु का भिष्वे, सुन्ना, जैसा अबलग सुन्ना है, ये भक्ति योग है, स्रवनां कीतनं, और सुन के फिर कीतन करना है, याज उदर भगवान के पीसे यह आलोचना हुए, और यह उचित है, उसको स्मरन करना, स्वनंग कीतनंग विस्म स्मरनंग, जो हम लोग सुनता है, सत्संग में, उसको फिर स्मरन करना चेह, इसी प्रकाश्य भप्ति आगे बढ़ दिया, सत्संग से बहुत रुचिप्रद होता है, वो भराटिया से नहीं, सत्संग जो लो भगवत भक्त है, उनको साथ बैट कहते, और भगवान की मिशाय सुनना, फिर उसको आलोचना करना, अक्सी तरह से, स्रवनाम की इतनां विष्णो, और जो ठीक-ठीक स्रवन किया है, वो अवश्य की इतन करे, यह भगवत भक्ति का लक्षन है, जो सहिए, अंग्रेज लोग, अमेरिकान, जुवक्त है, उनको भोग करने की इच्छा, विशेश करके, पास्चातु देश में बहुत सु भिदा है, लाकि क्यों की श्रवन किया, अब देखे, सब छोट-छोट करके, यह बाला का पस्था में, सन्या से ले करके, सारा दुनिया में पुचाता, की इतन करके, यह श्रवन का फल होता है, यह बास्तविक कोई श्रवन क्या है, भगवान की कफ़ा, फिर भीतर से उसको प्रिरना होगी, जो मैं इसको कीर्टन तो भी, कप्यों सुनाओ, इतनी अच्छी चीज है, जुनिया को सुनाना चाहिए, इसका नाम है कीर्टन, कीर्टन का यह अर्थ नहीं है, जो मिर्दंग और करता लेकी खरी कीर्टन होता, नहीं, भगवान की कफ़ा, सुनाना यह भी कीर्टन, जो सुद्धे पोष्चानी की असा, अब अब अबद बहिया सखी कीर्टन है, जो स्रवन कीर्टन, स्मरन, भंदन, अच्छन, अनेक्ष्रता का अंग है, कोई भी अंग लीजिए, सब लीजिए, अभी चीखाए, कुछ लीजिए, अभी चीखाए, एक तो जरूर लीजिए, जीवन साथ्थप हो जाता, उसका अधारण शुर्देशत, पर्खित महाराद की बद स्रवन किया, उनका खीर्टन करने को मौका नहीं मिला, साथ दिन उनका जीवन बाकी था, तो सुप्देश पुर्ष्वामें उनको उपदेश दिया, चो महाराज अब हमारे क्या करने चाहिए, साथ दिन रही जा, मरने का. तो सुप्देश पुर्ष्वामें उनको बताया जवाब, सुनो, भगवान की कथा सुनो. तो परिखित महाराज के बल सुना और उनको सुनाया सुग्देवुष्णागी, कीतन दिया। शी विष्णुष्ण स्रवने परिखित, भगवान का विषाय स्रवन करके परिखित महाराज मुक्तव हो गया। अब अबद बया शकी कीतन है, और बया शकी विष्ण देव। उनके जो फुत्र है शुक्देवुष्णामी, वो किभल कीतन करके मुक्ति लागिए। शन्षार से उस बाँ चला जए। यससाज समें निट्देश है। तो ये भक्ति-जोक ये समरम कीकतन जो है, समरम कीकतन अग विष्णो, ये स्लोक में बता रहा है, ये बासुदेवे भगवती भक्ति-जुग अप्रेल दिखादू। अधुख़ज, पहले बताया, अधुख़ज, भक्ति योगम अधुख़ज, सबो इन पुंशान परो धर्म, यतो भक्तिर अधुख़ज, कोई भी धर्म जाजन कीजिए, उसमें कोई जाता आता ने, बाकिजी, खल देखना चाहिए, आली हिंदू, मुसल्मान, खिर्ष्ट्य बोलने से कुछ लाव नहीं, बास्ति बेएक फल देखना चाहिए, को फल जा है तो भक्ति योगम अधुख़ज, अधुख़ज, अध़किताव अक्षजज अ ज्यानमां, हम लोगका जो ज्यान है, प्राकिक अ ज्यान, ये इंद्रिय से हम लोग ग्रहन करते हैं, जैसे आं अश्रादम करते हैं, हाथ से छूते हैं, और लाग से सुनते हैं, कान से सुन रहा हैं, इसी प्रकार, एकादस इंद्रिया है, उस दस-पादस इंद्रिया से जो हम लोग ज्ञान अर्यम करते हैं, उसको कहा जाता है ज्ञान इंद्रिया, और कर्म इंद्रिया, और मन, एकादस इदारा, तो भगवान जो आधो खज़, ये एकादस इंद्रिय का अतिरिक्त है, अतस्री कृष्ण नामादि ना भवेट ग्यायाम इंद्रिय, हम लोग इंद्रिय से ज्ञान लेते हैं, परन्तो जो ज्ञान हम लोग अभी अभ्वस्ता है, चक्यकर्ण नासिता अधि इंद्रिय से जो ग्रण करने ज्यान अर ज्ञान करने के लिए, हम लोग शिखा है, वो भौतिक, वो भौतिक ज्ञान से भगमात ज्ञान नहीं हो सरगा, अता स्रिक्र्ष्ण नामादि न भवेद ग्रायम इंद्रिय। इसलिए भगमान का नाम है अधोख ज्यान, अधोख ज्यान, इंद्रिय से जो ग्रहन किया जाए। भगमान है अतिंद्रिय। अतिंद्रिय अबस्तु मैं इंद्रिय से कैसा ग्रहन करूँगा, उसका उपाय बता रहा है, अधोख जो भक्ती अधोख जे, भगमान तुझ आँख से देख नहीं सकता हूँ। अभी हमारा जो भव्ति की इंद्रिय है, वो इंद्रिय त्यारा भगमत, विशय, ज्यान नहीं हो सकता है। इसले भगवान का नाम आए अधोख हो जाता है। वो ज्यान अधोख क्रिशमाप्य हो जाता है। इसलिए बड़े बड़े जिसी लोग मुनि लोग, के बल चिंतनी करता है, बाती भगवान क्या चीज है, उसको समझ में नहीं आता, आके में बोल देता है निराखा बड़े। जब उसका समर्थ का अधिक हो जाता है, तब बोलता है, चलो जी, भगवान निराखा. नहीं, भगवान निराखा क्या हो, श्याम संदर, बड़ा संदर, प्याम, ये सास्तका निद्देश, प्रेमान्यन चृृत भवक्ति बिलो चनेन, संता सदाइवा, रिदयेशु बिलो पयंती, निराखा कैसा होगा, संता सदाइवा, सर्ष्माय, चविजन्टा भगवान को द हमारा जो अभी इंद्रिय है, वो इंद्रिय से अतीत है, ये इंद्रिय से हम लोग भगवान को दर्षन नहीं कर सकते हैं, निराखार नहीं है, नाहंग प्रकास सर्वस्त, यूग माया समा बृत्वा, भगवान गोते हैं, आम सब को सामने प्रस्तुत नहीं होते हैं, जा सकते हैं, उसको भगवान का तर्षन को रोप है. नून है, निला है. डाके यह जो भावतृक इंद्रिया है, यह इंद्रियत्दार्णा अतट्ष्कृ Jeju नामादि ना भवेद ग्राईहम इंद्रियत। यह इंद्रियत्दारा भगवान का विषा है, समझ में नहीं आहे है। तो हमारा पस यह इंद्रिया है, फिर हमारा भगवाद दर्षन कैसे हो गए है। उसको उपाय भी बदाया है। सेवन्मखे ही जिवादो्स्अ मेवस पुरत्वत्डन। हम लोग अपना इंद्रियत चारन करके भगवान को दर्षन नहीं कर सकेंगे। परंटो भगवान युदि क्रिपा करके हमको दर्षन दे, तो दे सकते है। यह भगवान की इच्छा है। तो औह भगवान कैस्ट इस्षा कैसी होगी, श्यवन के, जब भगवान के श्यवा में निजुक्त होए, भजय श्यवय माक्ति, श्यवा और भक्ति हैकी चीजिई रहा है ‒ Instead, जब भगवत भजन करने के शुरू करे के तो आभ भजन शुरू होती है, खीतर, श्र्वन, श्र् करें और कीतन करें, तो भगवान क्रिपा करके दर्षन देता है। मैं नहीं देख सकता हूं भगवान। जैसा प्रेशिदेंट है, राजा है, मैं साधारन प्रजा हूं, हमारी इच्छा से राजा का दर्षन नहीं होगा। मैं कि राजा जैसा है, तो इधर आके दर्षन दे सकता हूं, यह राजा की प्रिपार है। इसी प्रकार है, हम लोग शेष्टा करके भगवान को नहीं देख सकता हूं। ज़कर कोई सज्जन प्रस्ण किया था, कि भगवान को हम लोग दर्षन कर सकते हैं, साखार मैं। हाँ, कर सकते हैं। ज़ि आप जोग्य होगे। और जब तक अजोगो रहेंगे, तक तक भगवान का दर्षन नहीं को रहें। तो जोग्यता अर्जन करना चाहिए, वो क्या चीज है, सेवन्मके ही जीवादो सामेव अस्परस्तदो। यह पहली काम है, जो आपना दिफ जीवा है, उसको भगवान की सेवा में लगाना चाहिए। जीवा, आँख ने, जीवा, यह भी देखिए एक अलोकिक बस्तु है, जीवा से भगवान दर्षन होता है। तो पर जाते हैं आँख से दर्षन होता है। नकि सास्त आता हैं तो जीवा से भगवान दर्षन होता है। देखिए, यह भी एक अलोकिक बस्तु है। जीवा को लगाईए काम भगवान काम भारे खुष्णा हरे खुष्णा हरे खुष्णा कृष्णा कृष्णा हरे खुष्णा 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 हरे एकको उच्छारण होता है, सब्द का उच्छारण होता है, और जीवा से हम लोग आश्यादन कर सकते हैं, जीवा का लोग से ही दुनिया चर रहा है, यह जो इतना है, दुनिया में काम चर रहा है, क्या चीजी है, तो जीवा का लोग से है, कहा रहे स्टुडेंट है, कहा चाह काई भिडी है, कई शिडेर्ट है, काई मांसा है, काई म्धिरा है, और क्या है, और क्या है? जीवा तर जीवा है, कजि कब आ जीवा को कंट्रोल करके भगवान की सेवा में लगा सके। तो भगवान धर्षन हो जाए। ये सास्त्र का नित्य सर्थ। पहले जीवा को कंट्रोल करना चाहिए। बक्तिमुनार्था को प्रशार सेवन में जीवा का मिशा लिखा है। तारमद्य जीवावति लभो माय सुदूर मति तारे जेता कोठिन संसारे। क्रिष्ण वरदया माय करीवारे जीवा जाए। सब प्रशाद अन्य दिल भाद। कही प्रशाद अन्य पाव रधा क्रिष्ण कुन गाव। प्रमे धाकर चैतन्य नित्य। को जीवा को लगाना चाहिए। एक естतो जीवा को लगाना चाहिए लगितन में, भगवट लृटतन में। तद्विज्य गायन महामगनशित्य प्रलाज महा महानाच बता है। महाराँ निशंगते को प्रलाज महानाच कहते हैं। नईवद विजे पर अदुरत्य वही तो रन्या होगे। महाराज, अब हमारा कुछ दर नहीं है, कि समसार सागरपार होने के लिए बिल्खुल मैं डर पाने, बिल्कुल निर्भाय होगिया। क्यों, कैसे निर्भाय होगिया। तद विज्यगायन महामगन सित्का। आपका जो भुनवगान है, उसको मैं कीक्तन करने को सिध्या, बाद, हम जय कर दिया, यह संसार तो जय कर दिया। बाकि तुमको मालूम होता है, जो तुम दुखी है, हाँ, तो परलाज महारत कहता है, हाँ, हम तुदा दुखी है। किसलिए? ततव भिमकु चेतशा, जो आपको भुल गया है, भिमुका, भिमुक हो गया, भगवान को नहीं चाहते हैं, ऐसी ब्यक्ति जो है, ततव भिमुक चेतशा, माया सुखाया भरमत बहतु भिमूरान। कि जो माया सुख के लिए इतना परिश्व कर रहे हैं हे लोग, इसके लिए हैं मैं सुखाया है, हाँ, जो इदर रहेगा बीस, पचीस, पटास, ज्यादा सादा साव और और ये थोरे दिन के लिए रहना है इदर, बाकि इदर बहुत सुखी होने को चाहते हैं, दिन भावा परिश्व करते हैं, ये मूरकल के लिए मैं सुखता हूँ, इसलिए मैं दुखी हो, और हमारा दुखी है, छिए बहश्णप का विचार है, बहश्णप जो है, उनका कुछ दूख नहीं है, वो तो भागवान को गुन-गान करने के लिए सिखिया न, उसलिए और दुख नह कोई बजरुग है घर में, एक बच्चा बिमार है, बच्चा तो दुखी हई है, वो लोग भी दुखी हो जाए, जद्द भी उनका बिमार नहीं है, इसी प्रकार वश्णव का कुछ दुख नहीं है, परन्तु ये जो माया भरमुद बहुत भुमुरा, जो मूर के लोग माया दिन भर प्रिस्वं कर रहें, उनके लिए दुखी है, उनके लिए दुखी है, इसलिए वश्णव भगवद, नाम, गोन, प्रचार करते है, कीत्र करते है, क्योंकि तो लोग सुने, सुन करके भगवान का तरभ देखें और खुद भी भजन करने के शुरू करें, ये ही उन और उन्ट पई उद्देश नहीं। तो इसलिए आत्मी को सिखाना है कि सबई पुन्षांग पर वो धर्म यतो भक्ति अदुख है। अदुख जो भगवार, जो हमारा चक्तुकर्ण का विचार से अधीक है, और आगे है। अदुख जो किसी तरसे होगा। यह शोप में बता रहा है कि बाशुदेवे भगवरुद्धा. बाशुदेव. भगवार बाशुदेव बाशुदिव में बाशुदेव का जो संतान होकार कायास है कृष्ण का उध। उसका नाम है Vaas inadvert, जूँके बहुग्वानक23 पिता मतना कौन होगा है, बहुग्वान तो सबको पिता है, अहां अंग भीजप्रतक्रप्त है, जर्व जोनी शुकोंतिया सं्मावंति मूत्रयो आतााशांग महाज्जनि ब्रह्मा अहां भीजप्रतक्रप्ता है? भगवान सिकार काने हम सब के लिए भीजप्रत पिता है, और यह भौतिक जो यगत्था है, माया, दुर्जा दे लिए, माता जी तो वो भगवान, भासुर, जीव, भगवान का हम सब सरूप है, और भगवान सब का रिदाय में बैठे हुए, इस्वर शरु भूताना, मिर्ते भगवान का नाम, भगवान का नाम नहीं है, नहीं, भगवात का नाम, भगवान का नाम है, नकि कोई particular, कोई विशेष नाम नहीं है, उनको कार्जानुक्रम से नाम होता है, क्योंकि भगवान, भगवान का नाम का नाम है, नकि कोई particular, कोई विशेष नाम नहीं है, उनको का लड़का हो करके जर आबिर्भूत हुआ, इसलिए उसका नाम है बाषुतु। ये यसदा मैं कि संतार हो करके क्रिया, दिला, किया, इसलिए उनका नाम है यसदानम्तु। राधारानिस उनकी अप्रेम, इसलिए राधारम्त। तो भगवान का कार्य का उनुसा उसका नाम होता है, भगवान, अर्जुन, का हया हो यह दो पना्ञाइ सोत चलुटृ। तो बाहत हिए यह भीचार आम लोग को भी है, जो भग्वान को नाम नहीं है। का नाम है भी हिन्दुर्श का कार्ज है, इसलिए कार्ज का उनिशार उनका नाम है। तिदर बासुदे बता है, जो भगवान तो अधख़ जो है, बाकि अधख़ जो होते हुए भी, वो पृत्रानाय, साधुनाम, जिनाशाय से दुष्किताम, उस साधु को दर्शन देने के लिए, अपना भक्त जो है, उनको पिता सिकार करके बासुदे लूशते अवदूर न यह भी जाए, भगवान अधुख जो है, हिंदिया, अभान मने से बोचर, परन्तु भक्त को क्रिपा करने के लिए, भगवान जो अवतार गर्ण करते है, वो भक्त को क्रिपा करने के लिए, और आनुसंगिक, साथ-साथ में, जो लो दिमान, अशूर है, उनको भी, हत्या करतेह, परित्राना, शारुना, विना साय चो दुस्कृता, दुस्कृता करत होता है, तो केबल पाप कार्जमे बश्ट है, उसका नाम है दुष्कृता, नमान दुस्कृति नम् मूळा, प्रपद्वंते नराद, इसलिए भगवद्भवजम करने के लिए पाप कार्य से निभृत होना जोना। इसलिए भगवद्भधत्य नाम है। इसलिए भगवद्भद्भद्वत्य है कि बाइराग्यम ज्नायति आशु बाइराग्यम। बाइडाग्य विद्ध इसका आउलेक नाम है निवित्ती धर्म. प्अवित्ती धर्म और निवित्ती धर्म. प्रवित्ती धर्म मैं दुनिया को कैस्तरेचान भोग करते। इसका नाम है प्रवित्ति धर्म, इसलिए सब हम लोग आये हैं, जो की भौतिक जगत में है, उसका धर्म है प्रवित्ति धर्म, और इधर से छुट्टी ले करके, जो भगवान का पास जाने को चाहते हैं, उसका नाम है निवित्ति धर्म, प्रवित्य और निवित्ति, दो च ये चैतन्य महाप्रवो, आभी भाव, आभी भूत हुएत है, ये निवित्ति-धर्म शिखाने की, बैराग धर्म, बैराग होना चाहिए, ये जे दुनिया में आम लोग फसे हुए है, वो प्रवित्ति-धर्म के लिए है, आम लोग वोग करने को चाहिए, तो और अधोग वो प्रवित्ति-धर्म है, निवित्ति-धर्म छोर करके, निवित्ति-धर्म में हम लोग जब जाए है, वो है प्रवित्ति-धर्म, टांसेंडेंटल, अप्राकित, अप्राकित धर्म है, तो अप्राकित भूमिकाम है, जदि हम लोग जाने को चाहते है, निवित्ति-धर् जिप्तया, जिदि हम लोग भगवान का पास जाने को चाहते हैं, तो निवित्री का अर्थ होता है, पाप धर्म से निवित्र, अर्थित्र, बिल्कुल निश्पाप नहीं होने से वो भगवान को ना समझ सकेगा, और भगवान का पास जाने का तो बात ही छोड़ी, जेशांतु अंत्यवत्यम पापं जनानां पुन्य कर्मानां ती धन्नमह निमुक्त भजन्तिमां दिरभृता है। यह भगवद्भवान करना साधना बात नहीं है, इसलिए भगवद्धार्म को परमहं सिधर्म का जाना, परमणिर्मस्वाना सतां बास्ट भवस्त बेद्धमत्र परमहं सिधर्म का जाने का, मतलो है, जिदी हम लोग भशुदे कचरनार बिंड़ मैं भशुदे भगवथी भशुदे कोन है, सयंग भगवान, सयंग भगवान, कृष्णास्तु भगवान सयम्, आदी भगवान, आदी पुरिसम्, गोहिंदम्, आदी पुरिसम्, तमान बजाव्, तु ओ जो बासुदे कृष्णा, बासुदेव का अर्थ वियोता है, जो सब्जागा में बैठे हुए, बैस, बसा हुआ, बासुदेव, इस्वर शर्व भ पुति, यचक्ति रस्ति यकजन्य चयाज दंतं, अन्नांतरस्थं परमान चयांतरस्थं, गोविंदम्, आदी पुरिसम्, तमान बजाव्, तु बासुदेव, इस्वर कृष्णा, बिन्नामन बनाते हैं, और बासुदेव, एक्स्वर का मतुरा, आदी, सान में रते हैं, क पुरिसार्त्रका भी जाएं, तो बासुदेव, यदि ये बासुदेव प्रस्णा, उनका चरण में हम लोग भक्ति-जोग पुरेजिततने लगाएं, तो फिर इसका फल क्या होता है, जनयति आशु बाइराग्यम्, ये चीट चाहिए, बाइराग्यम्, इसलिए भक्ति-ज का और एक नाम है, बाइराग्य विद्या, चैतन्य महापुरु शिखाग्यम्, बाइराग्य विद्या निजभक्ति-जोगम्, शिखातमेका फुरुषपुरान, शीक्रिस्न चैतन्य शरीर धारी, पिपाम् भुदिज्यस्तमहं प्रपदे, बासुदे भत्राचार्यम्, सा चौँ स्लोप में किया था, उसमें दो बिलता है, और चैतन्य महापुरु उसको फार के फेक दिया था, तो हम लोग को शिखाने के लिए, स्तृति हम लोग चाते हैं, चैतन्य महापुरु को सौँ स्लोप से स्तृति किया, वो उसको फार के फेक दिया, तो उसमें भक्त का पुरुषभ पुरान स्री क्रिस्णचयत्ण्य को रहे हो कर दो कि पाम also प्रफदेट. जो स्रीर कर दोल जो बगाम को स्री क्रिस्णचयत्ण्य क्रिक्रतुए यू भी शी खन रहा स SECRET है. और शीहा रहा है कया भेराग विद्या औब गोँ निजभक्ति यूगं. भईराग व अधिया निजय भक्ति जोग्हा होता है, कि जो हम लोग जन्या में फशे हुई है, भोति, ये शरीर का लिए सब कुछ कर रहे हैं, इसमें बहरादव होना चाहिए. ये भक्ति जग्हा होता है, जब तक ये सरीर शादन के लिए, हम लग को बाइराग उत्पादन नहीं. भक्ति परशानु भगव बिरक्ति अनत्रस्या। इस भक्ति. भक्ति भगवान को अनुभव करना और साथ-साथ में ए दुनिया का विषय में बाइराग उत्पादन करना। हन्या विलाषिता सुन्यम। दुनियाम का जो आसत्ति उसका मतना केवल अभिलाष, काम, सब समय, अपरिमित, उसको परिमान नहीं है, कहां तक जाना चे, तेसा अभी दुनियामे चलना है। कहां तक भौत एक सम्वता आगे भरना चाहिए, उसका कुछ मियाम नहीं है, आगे चलना, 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 आग ग्रहन करते हैं। इसलिए करता है जो वो संभव होगा, यदि बासुदेवे भगवति, भक्ति, यूग, प्रेव। जैसे बासुदेव भगवान कृष्ण को आम लोगे था रजम करते हैं। आप लोग किपा करते हैं। यह घर में भी आप लोग कर सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है। भगवान विराठ रूप होते हुए भी भक्त को किपा करने के लिए चोटा सा रूप भी ग्रहन करते हैं। भगवान को विराठ रूप से आप देखने चाहते हैं, वो भी कृस्तूत है। और आपको भजन करने के लिए छोटी सी मूर्ती भी धार्म करते हैं। तो भास्यदेवे भग्ति यह शुरू करनी चाहते हैं। गरगर्ण। आर यह मंदिर में नहीं, मंदिर में चिखा जाता है। किस तर से भगवान भजन करना है। और इसको विशेश करके ग्रिहस्त लोग जो है। यह बास्यदेवे भगवति भक्ति योगो शीद। बास्यदेवे भक्ति योगो तो भईराग्य हो जाए। बिना भईराग्य हुए हमको यह आवागवन चालू रखने परेगा। एक शरीर छोड़ करके और एक शरीर धारन करने परेगा। और कर्म का अनिसार भोग करेगा। यह जो है जन्म में तुझ जराप्यादी। यही आसर दुख है। यह आत्मी नहीं समझता है। आत्मी समझता है। यह आमको मौका मिल गया खुब सुख भोग करे। नहीं मौका ते जरूर मिला है। बाके वो जो चीज है इंदियत्यत्यत्य उसमें आप फस जाएंगे। यह विशब्दे बता है। नोनंग प्रमत्यकुरुते विकर्म। जदि आप प्रभित्यमार्कमें में ज्यादा फस जाएंगे तो विकर्म करने परेगा। नोनंग प्रमत्यकु। फुरुते विकर्म। वाने सातके भिरुध्यकुं काम है वो सब करने परें। जोर्से जबर्दस्ति पुरुते विकार्म। और वो विकर्म क्यो मैं कर रहा हूँ। चार्नियत्यत्य सिंप्लिफ़। for the satisfaction of the senses. इंदिर को सुख के लिए. दूसमें क्या लाब होगा, नफस जाएंगे, शरीर फिर लाब करने के, लेने पड़ेगा, तथा देहां तर अप्राप्ति, और जहां शरीर आप, बहुत इक शरीर धारन क्या, केवली दुख, मा का धर्व में दुख, महराने से दुख, इ अध्या का प्रभाब से हम लोग दुख को सूख मान लेते हैं। इसका नाम माया। असरम में आये दुख, दिन भार हम लोग परिश्वम करते हैं, परिश्वम करके कुछ रूप्या मिल गया, हम लोग समढ़ता हैं बराशुत। और जो परिश्वम किया इतना उतको भुल तो इसके लिए गईराग पायदा करने। पहले बताया ना, जो जयात्मा सुप्रसीदति, आत्मा को सुप्रसन्य करने के लिए, वो पुंशांग परो धर्न्यु यतो भक्ति रद उखते। इसे आत्मा को सुप्रसन्य करने के लिए। ज्ञायात्तामाव ś Legisl差不多 है। जदि आप शांती चाहते हैं आत्मा को Śुप्रसंद करने को चाहते हैं तो यह रास्ता है . पि भगवान भोग्ता है। मैं भोक्ता चाहिए। तो भगवान को भोक्ता बनाई है की मंदिन में होता के। जो कुछ काम हो रहा है बगवान की लिए, बगवान की लिए, बगवान का सुप्रसन्यता के लिए, अपना सुप्रसन्यता, बगवान सुप्रसन्य हो जाने से, मैं भी सुप्रसन्य हो जाओंगा, जिसका पेर में, मूल में पानी दीजिए, मूल सुप्रसन्य हो गया, तो सब पेर का डाल, और पत्ती, पूल, फाल, और शाखा, प्रशाखा, सब खोछ, सब शंतुष्ट हो जाए। यह दुनिया का शुख के लिए हम लोग बहुत कोछ प्लैन बना रहा है। बाकि यह एक प्लैन है, कृष्ण का शाथने, कृष्ण का शुखी कीजिए, कृष्ण का शुखी है, हमारा तरश से कोछ उज्योग होना चाहिए। कृष्ण दुखी नहीं है, बाकि कृष्ण का भगवद-गीता है, कृष्ण का जो उपदेश है, यदि आप उसको प्रचार करें है, तो कृष्ण बड़ा सुखी है। यह चैतन्य महामु का भी जाए। जारे दाको तारे काहो कृष्ण उपदेश। जारे दाको तारे कोहो कृष्ण उपदेश। चैतन्य महामु कृष्ण है। परंतो क्योंके उनने कृष्ण का भक्त रूप से प्रचार कर रहे हैं, इसलिए करते हैं कृष्ण उपदेश। नहीं करते हैं, हमारा अदेश। हमारा अदेश है। हमारा अदेश क्या है? जो खृष्ण उपदेश को सुना। यह चैतन्य महामु का मिश्ण है। जारे दाको तारे कहो कृष्ण उपदेश। कि आप लोग सभी कर सकते हैं, क्या मुश्किल है। और जदि आप खृष्ण उपदेश को प्रचार करेंगे, तब गुरु हो गिया। गुरु होने कोई मुश्किल नहीं है। ज्यादा विद्वान होने का कोई ज़रुरत नहीं है। जदि केवल आप कृष्ण जैसे बताया हैं, ऐसी बताया है। पबलिक को नहीं, अपना गिर्यस्ति में साम को बाट करके कृष्ण उपदेश बताया है, तो आप गुरु हो गिया। गुरु होना कोई मुश्किल नहीं है। तो गुरु का उचीत है कि सब को मौत से बचाए। गुरु नसस्षा, पीता नसस्षा, जननी नसस्षा, नमोचएजा, समपेतमित्तुम। यह गुरु का काम है, पिता का काम है, माता की काम है, स्वजन का काम है, बंदु का काम है, क्या काम है, जो मौत से सब को बच्चा है, तभी गुरु होना ठीक है, पिता होना ठीक है, माता होना है, लगी यह तो आदमी समझता नहीं, तो मरने का है, मर जाए है, नहीं, यह मरेग तुम्हारा तो मृत्व है नहीं, तो क्या महरते हैं? बास्तविक जीवा आत्मा महरते नहीं, ना हन्नते हन्नमाने शरीरे, केबल शरीर पलगते। ये भी बड़ा धन्यट है, और बहुत रिस्की है. अब ये सुद्णार मनुष्वर शरीर है, और नेक्स लाइब योदि पेर का शरीर बन गया, वो तो शरीर तो लेने परेगा अप्रा कर्म का अशार. ये बड़ा धन्यट है, ये बड़ा दुखा है, कोई आदमी अगर मनुष्वर सरीर एक पेर बन गया, नेक्स लाइब में, कुत्ता बन गया, या क्या लोभनिय बस्तु है, नहीं, कर्ण्यम चीज़ है, इसलिए इस्टिवन में ऐसी काम करना चाहिए, भगवद भक्ति जा ये बस्तु है, ये ज्ञान है, जो मैं मित्यवस्तु है, भगवान का अंसर्ष्वरुप है, अहंग ब्रमास में, मैं मित्यु का क्यों शिकार करूँगा, ये ज्ञान है, क्यों आँ मरूँ, पीस अब विचार, भागवद में अच्छी तरह से बताएं गया है, उसको आप सुनिये, अप लोगते साम में मर हैं है, और उसको अच्छी तरह से पढ़िये, पर करके, ये बासुदे भे भक्ति योगा प्रयाजिता, भगवान बासुदे में भक्ति योग सुरू कीती, कुछ में क्या लाभ होगा, जना है ति आशु बहिराग्दम, हमारा बहिराग्द होता नहीं, दिन-दिन, केवल हमारा आशक्ति होती है, दिल्या को भोग करने के लिए, तक हमको चाहिए बाइराग्दो सुपादम करने के लिए, नहीं, स्वामिन किता थोस्मी बरंग न जासुदे, जैसा धुब धुब महाराज का हुआ, बाइराग, इस्टना, का पास जाके कुछ मांगना है, ठीक है मैंने, फुर्ण बाइन ये कर सकता है, जो जुसको फुर्ण नहीं है, वो भगवान का पास पहुंच भी नहीं सकता है, और जो फुर्ण बाइन है, चाहे कुछ दुनिया के लिए मांगता है, तो भगवान का पास पहुंचा है, उसक आपको जो दर्चन मिल गिया है, बस एह सबसे बढ़िया चीज है, और हम कुछ नहीं चाहिए, इसका नाम है बहिराग, और हम कुछ नहीं चाहिए, यह बहिराग, तो जदि बासुदे भगवार में हम लोग भक्तियोग लगाएं हैं, तो very soon, आशु, आशुका अर्च होता है very soon, बहुत जदि, जनायति आशु बईराग, उसका प्रभान से रुप देखिए, यह सब अंग्रेट बालक लोग, कितना बईराग भोगिया है, यह सन्यास लोग, सन्यास लोग, सन्यास लोग, सन्यास लोग, और चैतन्न महापुर का जन्मतिति में जोग करने के लिए, पैरिश से, लंडन से, जाने आने का लिए लाग रुपया खर्च हो जाए, यह लोग, रुपया पैसा लगाता है, सराप पिने के लिए, और कुलाब में जा करके डांच करने के, तो कितना बईराग भोगिया, यह सब चोर जिया, अब चैतन्न महापुर का जन्मस्थान में आने के लिए इतना पैसा खर्चा हो, देखे में क्या बईराग था है, प्रामाने का, जन्य थी आसु बईराग दो, चार-पांच वर्स हमारे साथ में है, जादा दिन नहीं है, कितना जल्दी बईराग दो खिप्रमान शरू है, बासु दीभगवती भक्ती यूगं जनाति आस बाइरागम और ज्ञान गी होगी है। उन्त कूछी है इसे बाद सित्ती जिए सास्तर रमसा ठीक-ठीक बात करें है ज्ञान होगी। जनाति आस बाइरागम ज्ञानंच जद अहईततु किस तर से हुआ कोई नहीं बल सकते गा। अहईततु क्या हेतु है। नहीं है वह बाशुदेवे भक्ति यूग अप्रेश। यह है। आपकोई है। यह लोग इतना भोगी है इतना बाइलागम को ग्रहन क्या है। किस तर सिप्क्या है। अहईततम। नहीं है। वह एक ही मात्र कारण है कि वाशुदेव जो है उनका चरन में जीवन को बिखादु क्या है। ये प्रमान भी है, सास्तुर सिध्धान भी है, और सब के लिए उचित है, ये भगवान बासुदिव का चरण में भक्ति जो चेव, सुल चेव, आदान प्रजान करें, यदाति प्रदिकिन्नाति भूंते भोजयते चईव, गुझ्यमाखाति पिच्छति सरवीद भीति लक्षनम। ये प्रिति का लक्षन है, ये भगवान का प्रसाद खाये और भगवान को दीजिए। प्रद्रम भगवान जा चाहते है की कुछ्च देव, आद, देव पूस्छ हमको. कच्छ हमको कुछ्च हमको. भगवान भगवान का जामराजिया, तुम्हामको थोड़ा कच्छ देव, पूस्पो देव. अगर तुम्हारा पास कुछ है नहीं, तो देव हमको कुछ. क्या देव हमारा पास कुछ है नहीं? नहीं, देव, एक पत्ती छीद, एक फूल लेआओ, पर आशे पानी को हम ग्रण. अब क्या चाहते हैं? क्यो भगवत लक्ति नहीं करें? कोई मुश्किल है क्या? भगवत भग्ति. भगवान सब बात में राजी है. यह भग्ति-जोग का पिचार जो हो रहा है, कृष्ण कांसेस्ने, जहुर सास्त्र का अधार्न में है. यह कोई ऐसा बनाएं चीज नहीं है, मनमार्न, नहीं. कैसा भगवान करते हैं, जहसा सास्त्र करते हैं, कुछी मुताविक. यह भग्ति-जोग, कृष्ण कांसेस्ने इस बुचार हो रहा है, इसमें आप लोग, आप लोग धन्नवाद है, आप लोग तो साजोग करते हैं, खुबाचिता से सम्झेए, साजोग भीजे, इतना ही प्राव्त पनाएं. Thank you very much. यह भग्ति-जोग करते हैं.